नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, ये खबर आपके लिए है। बता दें कि रेलवे विभाग अपने यात्रियों के लिए खुशखबरी लेकर सामने आया है, जहां पर अब यात्रियों को अपने लंबे सफर के दौरान घर से अपना कंबल, तकिया या बेडशीट लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बता दें कि रेलवे विभाग ने इस बात को लेकर पूरी तैयारियां कर ली है, जहां पर अब यात्रियों को अपने घर से सोने का कोई भी सामान लाने की जरूरत नहीं होगी। रेलवे विभाग एक बार फिर से अपने यात्रियों को सारी सुविधाओं से लैस कराने जा रहा है, जहां पर यात्रियों को बेडशीट, तकिया, कंबल और हाथ पोंछने के लिए तौलिया भी दिया जाएगा। बता दें कि बीते एक साल के अंदर रेलवे विभाग ने इन सारी सुविधाओं को पूरी तरीके से स्थगित कर दिया था, लेकिन अब एक बार फिर से रेलवे विभाग के द्वारा इन सारी सुविधाओं को सुचारू रूप से चलाए जाने की तैयारियां की जा रही है। बता दें कि रेलवे के सभी डिवीजनों पर तैयारियां हो चुकी है, तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है और इसको लेकर हालांकि अभी आधिकारिक घोषणा रेलवे विभाग की तरफ से होना बाकी है। क्या कुछ खास है इस खबर में और क्या कुछ तैयारियां चल रही है रेलवे विभाग की तरफ से, क्या कुछ नई सुविधाएं दी जाएंगी और सुविधाओं में क्या कुछ बदलाव हो रेलवे विभाग की तरफ से अपने यात्रियों के लिए, आइए इसकी पूरी जानकारी आपको देते हैं। बता दें कि ट्रेन के एसी कोच में सफर करने वाले पैसेंजर्स के लिए एक अच्छी खबर है। बहुत जल्द उन्हें कंबल और बेडशीट ढोने से छुटकारा मिल जाएगा, क्योंकि ट्रेनों के एसी कोच में फिर से बेडरोल की व्यवस्था शुरू होने जा रही है। पहले की तरह ही पैसेंजर्स को कंबल, बेडशीट, तकिया और हाथ पोंछने के लिए तौलिया दिया जाएगा। रेलवे बोर्ड ने इसकी तैयारियां शुरू कर दी है। सूत्रों के अनुसार सभी जोन और रेल डिवीजनों को अपने स्तर से तैयारियां शुरू करने को कह दिया जा चुका है। बस इंतजार है आधिकारिक तौर पर आदेश मिलने का। दरअसल इस बार में अभी मौखिक तौर पर रेलवे बोर्ड की तरफ से कहा गया है, आधिकारिक तौर पर ऑर्डर नहीं आया है। सभी जोन और डिवीजन ने अपने स्तर से पैसेंजर्स को ट्रेन में एसी कोच में बेडरोल देने की तैयारी शुरू कर दी है। सूत्र बताते हैं कि रेलवे बोर्ड की तरफ से जल्द ही बेडरोल की धुलाई के लिए टेंडर भी जारी कर दिया जाएगा। यह टेंडर नए सिरे से होगा। एसी कोच में बेडरोल बांटने के लिए भी अलग से टेंडर होता है। जल्द ही इसका भी टेंडर होने वाला है। बेडरोल की व्यवस्था फिर से बहाल किए जाने को लेकर शनिवार को पूर्व मध्य रेल के सीपीआरओ राजेश कुमार से बात की गई। इससे जुड़े सवाल पूछे गए, जिस पर उन्होंने यह कहा कि उनके जोन को इस बारे में कोई आधिकारिक निर्देश नहीं मिले हैं। हालांकि बोर्ड अपने स्तर पर कुछ तैयारियां जरूर कर रहा है। गौरतलब है कि ट्रेनों में करीब 19 महीने पहले बेडरोल की व्यवस्था बंद कर दी गई थी।
बता दें कि देश में संकट होने की वजह से रेलवे ने बेडरोल की व्यवस्था को बंद कर दिया था। बावजूद इसके एसी कोच में सफर करने वाले पैसेंजर से टिकट में बेडरोल का चार्ज जोड़ा जा रहा था। देश भर में बड़े पैमाने पर चल रहे इस गड़बड़ी को इन बातों का ध्यान में रखकर ही रेलवे बोर्ड ने बेड रोल की व्यवस्था को फिर से बहाल करने की तैयारियों में जुट चुका है। पिछले सप्ताह से ही रेगुलर ट्रेनों का ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। बता दें कि देश में संकट के समय रेगुलर ट्रेनों को स्पेशल और फेस्टिवल स्पेशल के रूप में चलाया जा रहा था। इनके नाम पर भी पैसेंजर से एक्स्ट्रा रुपए वसूले जा रहे थे। बता दें कि रेलवे विभाग की तरफ से बीते 19 महीने में रोल बेड की जो सुविधा है वो पूरी तरीके से स्थगित कर दी गई थी, लेकिन एक बार फिर से अब रेलवे विभाग अपने सुविधाओं को नए सिरे से सुचारू रूप से चलाने की तैयारियों में जुट चुका है। हालांकि पैसेंजर से बीते इन 19 महीनों में रोल बेड के चार्जों को जोड़ा जा रहा था, जो कि पूरी तरीके से गलत था, लेकिन अब रेलवे विभाग के द्वारा इन सुविधाओं को फिर से सुचारू रूप से चलाया जाएगा, जिसकी तैयारियों को लेकर अंतिम रूप दिया गया है। बता दें कि रेलवे विभाग की तरफ से अभी मौखिक तौर पर इस बात की घोषणा कर दी गई है। हालांकि आधिकारिक घोषणा होने का इंतजार अभी यात्री और साथ ही साथ रेलवे बोर्ड भी कर रहा है। इसके बाद पूरी तरीके से सुविधाओं के साथ रेलवे विभाग अपने यात्रियों के लिए तैयार हो जाएगा, जिसके बाद यात्रियों को अपने लंबे सफर के दौरान किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अभी के लिए इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।